Hello Friends, मैं Abhay वाजपेयी हाजिर हूँ अपने कक्षा ग्यारह के lecture के साथ। आज हम लोग पिछले टॉपिक से ही संबंधित कुछ क्वेश्चंस पे और बात करेंगे। तो क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है कि पारे का घनत्व तेरह दशमलव छः ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब है। यदि द्रव्यमान तथा लंबाई एमकेएस पद्धति में मापे जाएं तो इस नई पद्धति में पारे का कुल घनत्व कितना होगा। तो यहाँ पे तेरह दशमलव छः दे रखा है, ये आपका किसका मान है, एन वन का मान है, और इसका जो मात्रक दे रखा है वो आपका क्या दे रखा है, ग्राम प्रति सेमी क्यूब। तो इसका घनत्व तो क्या हो जाएगा, ग्राम का मतलब हो जाएगा द्रव्यमान एम और सेमी का मतलब ये लंबाई हो जाएगा और ये ऊपर जाएगा तो इसकी घात हो जाएगी माइनस थ्री। तो इसका जो आपका विमीय सूत्र बनेगा वो एम एल माइनस थ्री। तो अगर इसकी हम एम की पावर ए और एल की पावर बी से हम इसकी तुलना करा दें तो ए का मान क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और बी का मान कितना हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके पश्चात अब हमारा जो सूत्र है आप सभी को मालूम है सूत्र क्या है, एन टू बराबर N one M one upon M two की पावर ए। तो ए का मान अभी क्या बताया मैंने, वन, तो ये M one upon M two की पावर एक लिखी हुई है, और L one upon L two की पावर बी, बी का मान माइनस तीन था तो ये यहाँ पे माइनस तीन लिखा हुआ है। अब जरा ध्यान दीजिए, मान दिया है ग्राम प्रति सेमी में और बदलना है काहे में, ग्राम को किलोग्राम में और सेंटीमीटर को मीटर में, क्योंकि एम के एस पद्धति में ये किलोग्राम और मीटर में मापे जाते हैं। तो ऊपर यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि एम वन का मान क्या हो जाएगा ग्राम और एम टू का मान क्या हो जाएगा किलोग्राम, एल वन का मान हो जाएगा सेमी और एल टू का मान क्या हो जाएगा मीटर। मतलब जिसमें बदलना है उसको नीचे रखते हैं और जिसको बदलना है वो ऊपर, मैंने आपको बताया था। तो किलोग्राम को ग्राम में बदलेंगे तो एक किलोग्राम में कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। तो ये एक किलोग्राम के स्थान पर एक हज़ार ग्राम और एक मीटर के स्थान पर यहाँ क्या हो गया, सौ सेंटीमीटर। ग्राम से ग्राम आपका क्या होगा, कट जाएगा। तो ग्राम से ग्राम कटने के बाद और यहाँ सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट जाएगा, यहाँ पे ग्राम से ग्राम। तो अब बचा क्या, ज़रा ध्यान दीजिए, ये बचा तेरह दशमलव छः तो है ही, ये बचा एक बटे एक हज़ार। तो एक हज़ार को हम लिख सकते हैं दस की घात तीन और गुणे में क्या हो जाएगा, एक बटे सौ का मतलब दस की घात दो और इसकी घात क्या लिखी हुई है, माइनस दो, माइनस का तीन है। तो ये ज़रा ध्यान दीजिए, दस की घात दो ऊपर जाएगा, दस की घात माइनस दो, माइनस दो का माइनस तीन में हो जाएगा गुणा, तो ये दस की घात कुल कितना आ जाएगा, छः। और दस की घात प्लस तीन जब ऊपर जाएगा तो हो जाएगा दस की घात क्या हो जाएगा, माइनस तीन। और इन दोनों का जब हम गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त क्या होगा, दस की घात तीन प्राप्त हो जाएगा।
तो इस प्रकार से आप देखिए कि ये तेरह दशमलव छः तो पहले था और इन सबको सॉल्व करने पर क्या बचेगा, दस की घात तीन। तो इस प्रकार से आप अपना आंसर यहाँ पे देख सकते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा तेरह दशमलव छः गुणे दस की घात तीन। और मात्रक की बात करें तो पारे का घनत्व तो मात्रक के साथ तेरह दशमलव छः गुणे दस की घात तीन और ये हो जाएगा किग्रा प्रति मीटर क्यूब। तो इस प्रकार से ये प्रश्न क्या होता है, कंप्लीट होता है। आइए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि यदि किसी पद्धति में बल, ऊर्जा और वेग के मात्रक 10 न्यूटन, 100 न्यूटन और 5 मीटर प्रति सेकंड हैं, 100 जूल था सॉरी, और 5 मीटर प्रति सेकंड हो, तो उस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रक ज्ञात कीजिए। तो ज़रा ध्यान ये देना है कि यहाँ पे जो बल है, बल की विमा क्या होती है, M L T minus two. तो M L T minus two का मान कितना दे रखा है, एक M L T minus two का मान दे रखा है दस न्यूटन ऊपर क्वेश्चन से। इसी प्रकार से आप देखिए दूसरा क्या है आपको दिया है, ऊर्जा, और ऊर्जा का मान सौ जूल, ऊर्जा का मात्रक भी एम एल टू और टी माइनस टू हो जाएगा और इसका मान भी कितना हो जाएगा सौ जूल। और इसी प्रकार से ये जो पाँच मीटर पर सेकंड दिया है ये वेग का मात्रक है और वेग की विमा होती है एल टी माइनस वन और इसका मान हो गया पाँच मीटर प्रति सेकंड। अब ध्यान दीजिए ज़रा, ये पहले वाले, ये पहला इक्वेशन हो जाएगा, ये दूसरा इक्वेशन हो जाएगा, ये तीसरा। तो पहले वाले इक्वेशन में हमें मान पहले की निकालना मान लीजिए लंबाई का, तो यहाँ पर दो एल की पावर टू है, यहाँ पे एल की पावर एक है, तो दो को अगर एक से भाग दे देंगे तो एक बच जाएगा। तो इसका मतलब समीकरण दो को हम क्या करेंगे, समीकरण एक से कर देंगे भाग। तो समीकरण दो को समीकरण एक से भाग करने पर एल बराबर हमें क्या मिलेगा, दो का मतलब क्या, M L two T minus two ये ऊपर लिखा है, और ये क्या है नीचे क्या हो जाएगा समीकरण एक M L T minus two. तो ये टी माइनस ज़रा आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जब हम इसे भाग देंगे तो ये m से m आपका क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। देखिए नीचे जो ये t की पावर माइनस वन लगा रखा है माइनस टू होगा, तो थोड़ा सा गलती है यहाँ पे, तो t की पावर माइनस टू से माइनस टू कैंसिल हो जाएगा और ऊपर क्या बचा एल टू और नीचे क्या बचा एल, तो एल से इसको काटेंगे तो बचेगा एक एल, और इस एल का मान कितना हो जाएगा, ऊपर देखिए ये सौ था और बटे में कितना हो जाएगा दस, तो सौ को दस से भाग देंगे तो एक कट पिट के आ जाएगा दस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि L की वैल्यू कितनी आ गई, दस मीटर आ गई। ठीक, अब ज़रा ध्यान दीजिए दूसरा इसने क्या पूछा है हमसे कि दूसरा इसने पूछा है द्रव्यमान और समय। तो समय के लिए ज़रा ध्यान दे दीजिए, समय का मतलब टी का मान निकालना है। तो टी के मान निकालने के लिए ज़रा अगर इस थर्ड फार्मूले पर आप ध्यान दें तो थर्ड फार्मूले में एल टी माइनस वन है, तो अगर इसमें एल का मान रख दें तो टी का मान इससे हमें प्राप्त हो सकता है। तो जो ये 10 मीटर हमने मान निकाला, इस 10 को हम समीकरण तीन में क्या कर देंगे, प्रतिस्थापित। तो एल का मान हो गया 10 और टी माइनस वन था, टी माइनस वन बराबर पाँच मीटर पर सेकंड। तो टी का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, पहले टी की पावर माइनस वन का मान जब निकालेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटे क्या हो जाएगा दस। अब t की पावर माइनस वन को जब t की पावर प्लस वन में बदलेंगे तो t की पावर माइनस वन का मतलब होता है वन अपॉन टी, तो वन अपॉन टी का मान कितना हो गया, पाँच बटे दस हो गया। तो भैया जब t का मान निकालेंगे तो t बटे में एक हो जाएगा, तो ये भी पलट जाएगा, ये आ जाएगा दस और बटे में कितना आ जाएगा पाँच। तो इस प्रकार से ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका मान कितना है, t बराबर दस बटे पाँच और काट के क्या आ जाएगा दो सेकंड। तो समय का मान भी मिल गया। अब किसी भी समीकरण में आप एल और टी के मान प्रतिस्थापित कर दीजिए तो आपको क्या होगा, एम का मान मिल जाएगा। तो हम मान लेते हैं समीकरण एक में, ये समीकरण एक में हम क्या करेंगे, एल और टी का मान रखेंगे। तो एक में एम एम है, एल का मान दस है और टी का मान अभी आपने देखा कितना निकाला हमने दो, और इसकी घात माइनस दो है, तो दो की घात क्या हो जाएगा माइनस दो। तो ये हो जाएगा एम और इंटू में क्या आ जाएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा आप, ये दस तो है ही गुणे में, तो ये दस जो आपका गुणे में है और बटे में दो की घात माइनस दो का मतलब हो जाएगा कितना, भाई घात की घात होती है तो दो दूना चार हो जाएगा और चार कहाँ चला आना है, बटे में चला आएगा। ये आप दूसरी तरीके से अगर इसे देखें तो ये दस से आप क्या कीजिएगा, ये जो इधर वाला दस है इस वाले दस से इस वाले दस को आप क्या कर दीजिए, काट दीजिए। तो दो की घात जो माइनस दो है वो बराबर के उस तरफ जाएगी तो बटे में जाएगी, एक बटे दो की घात माइनस दो। ये ऊपर जब जाएगा तो दो की घात दो हो जाएगी और दो की घात दो का मान कितना होता है चार, और ये चूंकि द्रव्यमान था तो ये काहे में आ जाएगा किलोग्राम में। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे अपना आंसर देख सकते हैं कि द्रव्यमान का मान कितना आ जाएगा चार किलोग्राम, समय का मान कितना आ जाएगा दो सेकंड और लंबाई का मात्रा कितना आ जाएगा दस मीटर। तो इस प्रकार से ये तीनों ही मान हमें क्या होते हैं, प्राप्त हो जाते हैं। तो उम्मीद है कि आपको दोनों प्रश्न भली प्रकार से समझ में आ गए होंगे। किसी प्रकार की दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो जल्द ही मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।